अब दोस्तों मैं हूँ भी ब्लासपूर इस्टेशन में और 15 दिन पहले आया था तब भी इस ट्रेन को लेगा था लेकिन इसके बारे मैं कुछ जानकारी नहीं रखता था लेकिन आज फिर आया हूं यहां पर ब्लासपूर इस्टेशन में हूँ अभी सुबह के साथे 5 बज में पर सब्सक्राइब और 15 का नाम है वंडे भारत एक्स्प्रेस और व्लासपूर में फर्स्ट या हमारे चेतर में कह सकते हो वस्ताइम मैं देख रहा हूँ वुलेट चरहें और यह चानकारी नहीं थी सच में आज बतलब यह दूसरा वार मैंने देखा इससे पहले अभी आप पीछे से लेकर अब ही सामने से देख रहा हूं तो यह है बंदे भारत एक्स्प्रेस और यह बुले टेइंड तो पाफी अच्छा लगा देखकर चलिए मैं दिखाता हूं आप लों को यह या लुग देखिय कुछ इस तरह से दिख रहा है सामने से देख रहे हूं यह द इंडिया यह देखो काफी सांदर सच में बैटने के लिए चलिए दिखाता हूं अंदर से आपनों कुछ इस तरह से हैं यह तो अभी मैं आगे हम वंदे भारत एक्स्प्रेस वुलिट ट्रेंड के अंदर आप देख सकते हो कुछ इस तरह से सीठ हैं काफी खूब सुरत काफी सांदर यह देखिए भारती रेल आपका स्वागत करता है यह देखिए कुछ इस तरह से सीट है एकदम लगजरी सीट और यहाँ पर टेबल भी है यह देखिए चली चलते हैं यह सामने कुछ इस तरह से हैं इधर समान रखने के लिए यह देखिए इधर बैठने के लिए त तालिस मिट में निकलती है और बारा बचकर पंद्र मिट में नागपुर पहुचती है बीस जार आट्सो पचीस ट्रेन कुल पांच घंटा तीस मिट में यह सपर तै करती है एवं आयात्रा के दरवान च्छाई स्टेशनों पर रुखती है दोस्तों सारे डिपा में एक जैसा सीट है एना लाक्जरीस टीच-पीच में टेबल लगा हुआ है तो यह है अपने ब्लासमुत में पात्र एक द्रेन चल रही है बंदे भारत एक्स्प्रेस यह है बुलेट द्रेन अपने भारत भी विकास की और बढ़ रहा है मतलब हर जगा है हर बड़ी मेरी सीट्यों में बुलेट ट्रेन चल रही है बोलो भारत मता की जैए यह इस गेट सब आटोमेटिक ओपन होता है जब गेट के सामने जाते है ना तो आटोमेटिक ओपन हो जाता है इसा है मतलब सारे चीज सब आटोमेटिक है गेट को इसा टेशन ही करना पड़ता है मतलब अभी अंदर में गया था ना तो आटोमेटिक गेट खुलिया था तो यह है बंदे भारत एक्स्प्रेस बिलेट ट्रेन